प्रेज द लॉर्ड. आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं एक और सुबह के लिए जो परमेश्वर ने हम सबको दिखाई है। मैं आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल पर और निवेदन करता हूं कि इस चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey एक और संदेश लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। लेकिन आज एक ये संदेश जो है किसी का सवाल है, मैं उनका नाम नहीं ले सकता क्योंकि उन्होंने मना करा है। और <clears throat> वो सवाल ये है कि क्या हम प्रभु यीशु मसीह के आश्चर्य कर्मों को गिन सकते हैं? क्या प्रभु यीशु मसीह ने गिनती के आश्चर्य कर्म किए हैं? तो आज इस विषय पर हम बात करेंगे, तो ध्यान से सुनिएगा परमेश्वर का वचन क्या कहता है। क्योंकि हम बाइबल को पढ़ते समय, उसका प्रचार करते समय अपने लॉजिक नहीं लगा सकते कि यीशु मसीह ने इतने आश्चर्यक्रम किए थे, यीशु मसीह ने ये किया था, वो किया था। नहीं, जो बाइबल कहती है हमें वैसे ही प्रचार करना है। तो आइए एक छोटी सी प्रार्थना के बाद हम इस वचन को शुरू करेंगे। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज के सुंदर समय के लिए जो तूने दिया है। प्रभु जी, आज के इस वचन को शेयर करने में मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिलो दिमाग को छूकर ब्लेस कर। प्रभु जी, मेरी आत्मा, मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। परमपिता परमेश्वर, जितने भी लोग आज इस वचन को सुन रहे हैं, देख रहे हैं प्रभु जी, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु जी, और विनती करता हूँ प्रभु जी, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, बेरोजगारी, बांझपन प्रभु जी, और सब कुछ वो बुरी बातें जो घर में पाई जाती हैं सब दूर हो जाए मेरे परमेश्वर। परमपिता परमेश्वर, आज के वचन को समझने अपने बच्चों की मदद करना प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो आइए शुरू करते हैं। छोटा सा वचन है, थोड़ा सा समझाना है, क्योंकि सवाल ये है, क्या प्रभु यीशु मसीह ने गिनती के आश्चर्यक्रम किए हैं? हम उनको गिन सकते हैं क्या? तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह के कामों को हम गिन ही नहीं सकते। अगर हम गिनती गिन रहे हैं टिप्स पर, उंगलियों पर के एक दो तीन चार पाँच छः यीशु मसीह ने इतने आश्चर्यक्रम किए, तो इसका मतलब हम यीशु मसीह को मुर्दा घोषित कर रहे हैं। यीशु मसीह तो आज भी जीवित है और वो आज भी आश्चर्यक्रम करता है, वो आज भी अद्भुत काम करता है। जो भी पास्टर लोग जो भी चंगाइयां देते हैं या मुर्दे जिंदा करते हैं, वो पास्टर लोग नहीं करते, वो काम प्रभु यीशु मसीह का है। अगर कोई पास्टर ये कहता है कि मैंने उसके लिए प्रार्थना की और वो चंगा हो गया, मैंने उसके लिए प्रार्थना की वो जीवित हो गया, मैंने उसके लिए प्रार्थना की उसके साथ ऐसा हो गया, वो गलत है। करने वाला तो प्रभु यीशु मसीह है। देखेंगे एक वचन, प्रेरितों के काम और उसका चार अध्याय और तीस आयत में देखिए क्या लिखा है। यह लिखा है, चंगा करने के लिए तू अपना हाथ बढ़ा कि चिन्ह और अद्भुत काम तेरे पवित्र सेवक यीशु के नाम से किए जाएं। सारे काम प्रभु यीशु मसीह के नाम से होते हैं, क्योंकि करने वाला ही यीशु मसीह है। मनुष्य में इतनी लियाकत, इतनी तौफीक नहीं है कि वो ऐसे बड़े काम कर सके कि मुर्दों को जिला सके, चंगाइयां दे सके। जो लोग ऐसा कहते हैं कि मैंने ऐसा किया है, वो गलत है, वो अपना प्रतिफल पा चुके हैं। लेकिन जो कहते हैं कि जब मैंने प्रार्थना की तो प्रभु यीशु मसीह ने सुनकर उस प्रार्थना का उत्तर दिया और उस भाई को या बहन को चंगाई दी, उसके जीवन में बड़ा काम हुआ, वो वो मुर्दों में से जी उठा। तो ये काम करने वाला कौन है? प्रभु यीशु मसीह। तो वो सिर्फ गिनती के नहीं है। आइए, एक वचन है जो दो बार लिखा हुआ है और जो बात दो बार हमारे पास आती है उसका बहुत बड़ा महत्व होता है, क्योंकि फिलिप्पियों चार चार में संत पौलुस कहते हैं कि प्रभु में सदा आनंदित रहो, मैं फिर कहता हूं आनंदित रहो। इसका मतलब इस बात का बहुत बड़ा महत्व है कि हमें आनंदित रहना है और आनंद ही, आनंदित ही रहना है और प्रभु में रहना है। तो ये बात जो मैं आपको पढ़ने, पढ़ा के, पढ़ के बताना चाह रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिए। ये दो बार लिखी गई है एक ही पुस्तक में। अय्यूब की पुस्तक है पांच अध्याय और उसका नौ पद। यहाँ लिखा है, वह तो ऐसे बड़े काम करता है जिनकी थाह नहीं लगती, यानी कि उनकी गहराई है ही नहीं, इतने बड़े काम करता है। और लिखा है कि और इतने आश्चर्यक्रम करता है जो गिने नहीं जाते। तो कैसे गिन लिया किसी ने कि वो इतने आश्चर्यक्रम करता है? इसकी तो गिनती नहीं है, ये तो बाइबल बता रही है। आपने तो बाइबल को झूठा ठहरा दिया कि यीशु मसीह ने इतने आश्चर्यक्रम किए, गलत है। तो यहां पर एक बार लिखा है अय्यूब पांच की नौ, वह तो ऐसे बड़े काम करता है जिनकी थाह नहीं लगती और इतने आश्चर्यक्रम करता है जो गिने नहीं जाते। दूसरी बार ये नौ अध्याय में लिखा है और उसके दस पद में लिखा है, वह तो ऐसे बड़े कर्म करता है जिनकी थाह नहीं लगती और इतने आश्चर्यक्रम करता है जो गिने नहीं जा सकते। वो गिने ही नहीं जा सकते। यीशु मसीह ने इतने काम करे हैं कि वो गिने ही नहीं जा सकते और वो आज भी कर रहा है। अगर हम यीशु मसीह के आश्चर्य कर्मों को गिनकर उनको आपको बता रहे हैं कि यीशु मसीह ने इतने आश्चर्यक्रम किए हैं, तो हम यीशु मसीह को मुर्दा घोषित कर रहे हैं कि उसने इतने आश्चर्यक्रम किए और मर गया। नहीं, यीशु मसीह जीवित है और आज भी मेरे और आपके जीवन में वो आश्चर्यक्रम करता है। देखिए, एक वचन में लिखा है, यूहन्ना की पत्री इक्कीस अध्याय और उसका पच्चीस पद, यहां पर लिखा है, और भी बहुत से काम हैं जो यीशु ने किए, यदि वे एक एक करके गिने जाते तो मैं समझता हूं कि पुस्तकें जो लिखी जाती वे जगत में भी ना समाती, वो जगत में भी नहीं समाती। इतने आश्चर्यक्रम यीशु मसीह ने किए हैं और आज भी यीशु मसीह उन आश्चर्यक्रमों को कर रहे हैं, क्योंकि हम देखते हैं रोमियो आठ अध्याय और उसके चौंतीस पद में क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, फिर कौन है जो दंड की आज्ञा देगा? मसीह वह है जो मर गया वरन मुर्दों में से भी जी उठा और परमेश्वर की दाहिनी ओर है और हमारे लिए निवेदन भी करता है। आज भी वो हमारे लिए निवेदन करता है, आज भी यीशु मसीह आश्चर्यक्रम करता है। तो कैसे हम, कैसे, कैसे हम गिन सकते हैं उन आश्चर्यकर्मों को जो यीशु मसीह ने किए हैं और जो आज भी वो कर रहा है। अनगिनत है, अनगिनत, उनकी कोई गिनती नहीं है। जो गिनते हैं यीशु मसीह के आश्चर्यकर्मों को वो भूल में है, वो भूल में है, वो अपना प्रतिफल पा चुके, वो अपना प्रतिफल पा चुके, क्योंकि यीशु मसीह तो जीवित है और आज भी वो आश्चर्यक्रम करता है और करता रहेगा। हालेलुया। परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। विश्वास रखिए, आपके जीवन का आश्चर्यक्रम आपके सामने रखा है और बहुत जल्दी प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में भी एक बड़ा आश्चर्यक्रम करने वाला है। परमेश्वर आप सबको आशीष दे।